Hello my foodie friends, welcome back to my channel cook with Sid. आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो वेजिटेरियंस का मेन इंग्रेडिएंट कौन सा होता है? I am sure paneer. अब पनीर से कुछ बनाया जाए तो कैसा लगेगा? बहुत ही अच्छा। चलिए आज बनाते हैं मटर पनीर मसाला। एक बहुत ही यूनिक, बहुत ही अलग तरीके से मटर पनीर बनाएंगे जहाँ पे हम काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करेंगे। Let's get going. अब हम लेंगे एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल, तेल को गर्म होने दें और उसमें डालेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। जीरा सिजल करना शुरू कर चुका है। इसमें हम डालेंगे लगभग तीन इलायची साबुत, थोड़े से खड़े मसाले जैसे कि तेज़पत्ता, इसमें जाएगी about one and half inch cinnamon यानी दालचीनी, थोड़ी सी साबुत काली मिर्च, दो से तीन लौंग और एक चुटकी भर के या दो चुटकी भर के कलौंजी। सब मसाले इसमें जा चुके हैं। हल्का सिजल कर रहे हैं मसाले and as soon as the masalas are sizzling आपको एक बड़ी अच्छी सी खुशबू आनी शुरू होगी। वाह, ब्यूटीफुल। इसमें हम डालेंगे प्याज की प्यूरी यानी प्याज का पेस्ट, लगभग तीन छोटे प्याज की प्यूरे। इसके साथ साथ हम इसमें डालेंगे दो टीस्पून भर के फ्रेश गार्लिक पेस्ट और एक टीस्पून भर के फ्रेश जिंजर पेस्ट और इसको हम कर लेंगे अच्छी तरह से स्टर और इसको हम होने देंगे बढ़िया से सौते करके ब्राउन। अब हमारा मसाला जो है बहुत बढ़िया से ब्राउन हो चुका है। इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले और, जैसे कि सबसे पहले थोड़ी सी टमाटर का प्यूरे, लगभग चार टीस्पून, और इसको अच्छी तरह से कर लेंगे हम लोग स्टर। थोड़ा सा और भुनने दें इसको। टमाटर भी बढ़िया से भुन चुका है। Let's get the dry masalas, यानी कि हाफ अ टीस्पून यानी आधा टीस्पून ड्राई कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, इसमें जाएगा एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून लाल मिर्च। लाल मिर्च आप और भी डाल सकते हैं, अपने अपने स्वाद के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप थोड़ा तीखा चाहते हैं तो लाल मिर्च डाल दें और तीखा नहीं चाहते हैं थोड़ी कम कर दें। It's totally up to you. बढ़िया सी खुशबू आनी शुरू हो गई है, वाह।
अरे हाँ, एक चीज़ तो हम भूल गए, बहुत सारा प्यार। इसमें हम डालते हैं अबंडेंस ऑफ लव। प्यार से ही खाना हमेशा अच्छा बनता है। मसाला बढ़िया से भुन चुका है, इसमें थोड़ा सा डालेंगे पानी सब मसालों को कंबाइन करने के लिए। पूरे ड्राई मसालाज सब आपस में बढ़िया से कंबाइन हो जाएंगे। अब इसमें जाएगा एक चुटकी चीनी, just to bring out some flavours. And हमारा मसाला एकदम रेडी है। इसमें हम डालेंगे कुछ दही, विस्क किया हुआ योगर्ट, लगभग चार टीस्पून दही, और इस मसाले को बढ़िया से हिला लेंगे। स्टर करते रहिए, दही कंबाइन होनी चाहिए, दही कहीं फट ना जाए, इसलिए इसको बढ़िया से स्टर करते रहिए। नाइस मसाला, बहुत सुंदर सी ग्रेवी बन के सामने आनी शुरू हो चुकी है। और इस मसाले ने अब काफ़ी हद तक तेल छोड़ दिया है। इसमें हम डालेंगे नमक। नमक होगा स्वाद अनुसार। एंड इस सारे मसाले को हम बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। मसाला हमारा रेडी है, एक शाही सी खुशबू आनी शुरू हो चुकी है। और इसमें हम डालेंगे हरी मटर। हरी मटर डालने के बाद इसको हम बढ़िया से कुछ देर पका लेंगे। अब ये मटर बढ़िया से पक चुका है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। देखिए बहुत बढ़िया से इसने तेल छोड़ दिया है। हल्का सा पानी, इसको देंगे एक अच्छा सा स्टर। ब्यूटीफुल। चलिए अब बारी है इसमें डालने की क्रीम। मगर क्रीम डालने से पहले एक टिप आपको देता हूं कि इसमें जो खड़े मसाले हैं, जैसे कि ये तेज़ पत्ता है, इसको आप निकाल दें। ये जो सिनेमन है यानी दालचीनी साबुत, इसको आप निकाल दें। ये मुंह में आने से बड़ा ख़राब लगता है, इसलिए इसका फ्लेवर जो है पूरा इसमें इन्फ्यूज़ हो चुका है, ये बिल्कुल रेडी है। अब बारी है इसमें डालने की कुछ क्रीम। तो चलिए इसमें डालते हैं हम दो टीस्पून क्रीम। ये गया इसमें दो टीस्पून क्रीम, और बढ़िया से इसको हिला लेते हैं, एक अच्छा सा स्टर, क्विक स्टर। एंड बारी है इसमें डालने की पनीर। पनीर के क्यूब्स मैंने काट लिए थे और ये गए इसमें बढ़िया से पनीर के क्यूब्स। इसको बढ़िया से हम लोग स्टर करेंगे। And this is almost ready. रंग तो बहुत सुंदर दिख रहा है एंड खाने में उतना ही स्वाद भी होगा, I am sure. Almost ready, almost done. One minute of cooking, सिर्फ एक मिनट और पकाना है। एंड this is दोस्तों एब्सोल्युटली रेडी टू ईट। एक अच्छा सा बोल और इसमें हम डालेंगे अपना तैयार मटर पनीर मसाला। अभी मन कर रहा है कि इमीडिएटली तंदूरी रोटी मंगाई जाए और सारा का सारा मैं अकेला खा जाऊं, लेकिन वो भी नहीं कर सकता, मेरे साथी मुझे मारेंगे।
और अब बारी है गार्निश करने की। इसको हम डालेंगे इसके ऊपर थोड़ी सी क्रीम और उसके बाद हल्की सी चॉप्ड ग्रीन चिलीज, ज़्यादा नहीं, जितना स्वाद हो, ये भी स्वाद अनुसार, और एक धनिया की twig. It's ready my friends. खाइए, खिलाइए, बनाइए, मज़े लीजिए। तो दोस्तों, कैसा लगा मटर paneer masala? I am sure you enjoyed looking at it. देखना तो बहुत पसंद आया, बनाइएगा ज़रूर। अगर ये डिश पसंद आती है मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, घंटी का आइकन दबाइए फॉर फ्यूचर नोटिफिकेशंस एंड देखते रहिए कुक विद सिड।